पाट, सोला, लालू और पीलू एक मुर्गी थी, मुर्गी के दो चूजे थे एक का नाम था लालू और दूसरे का नाम था पीलू एक मुर्गी है जिसके दो चूजे हैं एक का नाम है लालू और दूसरे का नाम था पीलू लालू लाल चीजे खाता था पिलू पिली चीजे खाता था एक दिन लालू ने एक पोधे पर कुछ लाल लाल देखा एक दिन जो लालू चूजा है उसने एक पोधे पर कुछ लाल लाल देखा लालू ने उसे खा लिया अरे यहा तो लाल मिर्च थी लालू ने जो लाल लाल देखा था वहां क्या थी लाल मिर्च थी लालू की जीब जलने लगी वहां रोने लगा मुर्गी दोड़ी हुई आई पिलू भी भागा वहां पिले पिले गुड का टुकडा ले आया लालू की जीब जलने लगी थी तो वहां रोने लगा मुर्गी दोड़ी दोड़ती हुई आई और पिलू भी भागा वहां पिले पिले गुड का टुकडा ले आया पिले पिले टुकडा कौन लेकर आया पिलू क्योंकि वहाँ पिली पिली चीज खाता था इसलिए वहाँ गुड का टुकडा ले आया लालू ने जट गुड खाया उसके मुझ की जलन ठीक हो गई मुर्गी ने लालू और पिलू को लिप्टा लिया क्या होता अगर लालू और पिलू को सफेद और हरी चीजे पसंद आती तो क्या उनके नाम अलग-अलग होते हाँ उन दोनों के नाम अलग-अलग होते अच्छा फिर वे क्या-क्या खाते अगर लालू और पिलू लालू का नाम में अगर सफेद और पीलू का नाम अगर हरा होता तो वह क्या-क्या खाते अब बताना है कि वो दोनों क्या-क्या खाते अगर लालू का नाम सफेद रखा है तो वह क्या-क्या खाता वह सफेद चीजे खाता जैसे चावल, साबुदाना, खीर और पीलू अगर इसका नाम अगर हरा होता तो बहर क्या क्या चीजे खाता जैसे हरी सबजी, खीरा, मूंग दाल second question, लाल मिर्च खाते ही लालू की जीब जल गई तुम्हारी जीब क्या क्या खाने पीने से जलती है अब बताना है कि तुम्हारी भी जीब जलती है तो तुम क्या क्या करते हो किस किस चीजों से खाने या पीने से जीब जलती है जैसे हरी मिर्ची, लाल मिर्च, गर्म खाना, गर्म दूद, ये सभी चीजे खाने या पीने से हमारी जीब जल जाती है जीब जलने पर तुम क्या करते हो हमारी जीब जलने पर हम पानी पी सकते हैं गूर और शकर एवं मिठाया भी खा सकते हैं ये सब फेर कॉपी में उतार लेना और याद भी करना है